Hello and welcome back. I am Dr. Rahil Chaudhary, eye doctor, cataract and refractive surgeon. Well, आज के थंबनेल से आपको थोड़ा सा इस video का आइडिया लग गया होगा कि चश्मा हटाने की जो LASIK लेजर सर्जरी थी वो हो गई है पुरानी और अब चश्मा हटेगा नई टेक्नोलॉजी SILK से। तो आज की video में मैं आपको समझाना चाहता हूं कि अगर आप नवंबर 2023 ऑनवर्ड्स चश्मा हटाने का प्लान कर रहे हैं तो आपको थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए कि चश्मा हटाने की पुरानी टेक्नोलॉजीज कौन सी थी और टाइम के साथ नए अपग्रेड्स के साथ अब नई टेक्नोलॉजी कौन सी आ गई है। देखिए क्या होता था कि अभी तक जो हम चश्मा हटा रहे थे वो LASIK टेक्नोलॉजी से हटा रहे थे जो 1992 में लॉन्च हुई थी। अच्छी टेक्नोलॉजी है, लेकिन टाइम के साथ जैसे चीजें बेटर हो जाती हैं, आईफोन 11 के बाद 12 आ जाता है, गाड़ी के मॉडल्स चेंज हो जाते हैं, पेट्रोल के बाद इलेक्ट्रिक आ जाती है, ऐसे ही टाइम के साथ चश्मा हटाने की टेक्नोलॉजीज भी चेंज हो रही है और टाइम के साथ ये टेक्नोलॉजीज एडवांस हो रही हैं। और किन चीजों में एडवांसमेंट हो रहा है? क्वालिटी में एडवांसमेंट हो रहा है कि नजर की क्वालिटी अब हम बेटर दे पाते हैं। सेफ्टी में एडवांसमेंट्स हो रही है कि सर्जरी टाइम के साथ और ज्यादा सेफ होती जा रही है, और recovery में एडवांसमेंट हो रही है कि अब बहुत ही फास्ट recovery हम दे सकते हैं। आज ऑपरेशन कराया, कल से आप अपने सारे रोजमर्रा के काम भी शुरू कर सकते हैं। तो देखिए LASIK के बारे में तो ऑलमोस्ट हम सबने सुना हुआ है, चश्मा हटाने का लेजर जो आया था, और अब जो SILK आ गया है उसमें क्या नई एडवांसमेंट आई है और ये LASIK टेक्नोलॉजी से कैसे बेटर हो गया है, ये सारा मैं आपको आज की video में समझाने वाला हूं। देखिए सबसे पहले हमें यह समझना है कि ये जो दोनों चश्मा हटाने के ऑपरेशन है, LASIK और SILK, ये दोनों ही लेजर टेक्नोलॉजीज हैं। इसमें लेजर का इस्तेमाल होता है चश्मा हटाने के लिए, और लेजर को आंख के इस सतह पर, जिसको हम कॉर्निया, काली पुतली या आंख का शीशा कहते हैं, वहां पे लेजर को डाल के चश्मे का नंबर ठीक करा जाता है। अब LASIK में अलग तरीके से ठीक हो रहा है और SILK में अलग तरीके से ठीक हो रहा है। तो सबसे पहले मैं आपको ये एनिमेशन दिखाता हूं। पहला एनिमेशन जो है ये LASIK का एनिमेशन है। तो LASIK में आप देख सकते हैं कि जब हम लेजर काली पुतली पर डालते हैं तो लेजर को डालने से पहले काली पुतली पर एक फ्लैप या 22 मिलीमीटर का कट मारा जाता है। इस फ्लैप को उठाया जाता है लेजर को काली पुतली पर डाला जाता है और इस फ्लैप को अपनी जगह पर वापस रख दिया जाता है। तो अगर इतना बड़ा कट लगाया आंख में, 22 मिलीमीटर का कट लगा के फ्लैप बनाया, तो ये एक LASIK सर्जरी हो गई। अब SILK में क्या हुआ कि इतना बड़ा कट जो 22 मिलीमीटर का फ्लैप हम LASIK में बना रहे थे, SILK में वो फ्लैप नहीं बनाया जाता। तो SILK जो है ये flapless सर्जरी है। लेजर पुतली के अंदर जाता है, जैसे आप ये एनिमेशन देख सकते हैं, अंदर ही अंदर लेजर एक पतली सी टिश्यू की डिस्क बना देता है जिसको हम लेंटिक्यूल कहते हैं, और साइड के 2 से 3 मिली पॉकेट से इस लेंटिक्यूल को बाहर निकाल देते हैं। इसमें आपके चश्मे की पावर होती है और आंख से चश्मा हट जाता है। तो इन एनिमेशंस को देख के जो सबसे पहला पॉइंट क्लियर हुआ है वो ये है कि दोनों की टेक्निक्स में थोड़ा सा फर्क है। SILK जो है इसमें फ्लैप को नहीं काटा जाता और LASIK जो है इसमें फ्लैप को काटा जाता है। और यही मेन डिफरेंस है जिसकी वजह से सारी चीजें अब चेंज हो गई है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि इस फ्लैप को बनाने में प्रॉब्लम क्या है। देखिए, एक बार हमने काली पुतली में इतना बड़ा कट मार के फ्लैप बना दिया, अब पूरी जिंदगी एक छोटी सी टेंशन सिर पे लटकी हुई है। क्या टेंशन है कि किसी दिन जोर से आंख में चोट लग गई, मुक्का लग गया, बॉल लग गई, बहुत जोर से खुजला लिया, बहुत जोर से रगड़ लिया, तो ये जो फ्लैप बनाया हुआ है हमने काली पुतली में, ये अपनी जगह से हिल जाता है, जिसको हम लोग कहते हैं फ्लैप डिसलोकेशन। और अगर ये अपनी जगह से हिल गया तो आपकी नजर सारी खराब हो गई और आपको हॉस्पिटल में जाके इसको ठीक कराना पड़ता है दोबारा साफ देखने के लिए। तो LASIK में ये एक प्रॉब्लम थी कि पूरी लाइफ के लिए एक लटकती हुई तलवार है, क्योंकि LASIK में एक फ्लैप को बनाया जाता है जो कभी भी 100% पूरा नहीं चिपकता। जितना भी अच्छे से हील हो जाए, एक थोड़ा सा वहां पे डिफेक्ट हमने क्रिएट कर दिया है जो अपनी जगह से हिल सकता है अगर बहुत जोर से चोट लग जाए। वहीं SILK में ये फ्लैप नहीं है और इसी की वजह से इस प्रोसीजर की सेफ्टी जो है वो बहुत हाई हो गई है।
तो मेन डिफरेंस तो दोनों के बीच में ये है, साथ में थोड़े से और डिफरेंसेस हैं जो मैं आपको एक एक करके क्लियर करता हूं। अब अगेन क्योंकि SILK में फ्लैप नहीं है तो फ्लैप को जुड़ने का टाइम हमें नहीं देने की जरूरत, तो इसमें हीलिंग बहुत फास्ट है एंड हम कहते हैं कि 24 घंटे में इंसान अपने रोजमर्रा के काम शुरू कर सकता है। लेकिन LASIK में क्योंकि फ्लैप बना दिया, उस फ्लैप को जुड़ के सील होने का हमें टाइम देना होता है कि वो फ्लैप अच्छे से अपनी जगह पर चिपक जाए, बॉडी उसको हील कर ले, तो उसमें ज्यादा टाइम लगता है। तो LASIK वाले patients को हम बोलते हैं कि ऑपरेशन के बाद 7 दिन का छुट्टी लेना है, जहां पे बहुत ज्यादा हैवी काम वगैरह नहीं करना। 7 दिन के बाद अपना रूटीन शुरू करनी है और जो भी हैवी काम है जिसमें आंख में चोट लग सकती है, जैसे gymming, jogging, running, swimming, cricket, football खेलना है, ये सारी चीजें आपको करीब 6 महीने बाद शुरू करनी चाहिए। तो SILK की recovery फास्ट है, 24 घंटे में वापस। LASIK में आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ता है और 6 महीने देने पड़ते हैं हैवी काम करने के लिए। अब देखिए, जैसे मैंने आपको बताया था, टाइम के साथ टेक्नोलॉजी बेटर हो रही है और जब ये बेटर कर रहे हैं तो सबसे पहली चीज quality को इंप्रूव कर रहे हैं, सेफ्टी को इंप्रूव कर रहे हैं, recovery को इंप्रूव कर रहे हैं। तो मैंने आपको बता दिया कि SILK की सेफ्टी LASIK से कैसे ज्यादा है, क्योंकि flapless है। साथ ही SILK में recovery 24 घंटे की है कंपेयर टू LASIK जहां पे 7 दिन की है, तो recovery भी SILK में फास्ट है। अब SILK में जो नजर की quality आती है वो भी LASIK से बेटर आती है। तो LASIK में हम लोग कहते हैं standard छह बाय छह vision मिलती है और SILK में six five super vision quality मिलती है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि SILK में जो लेजर डाला जा रहा है वो आंखों के natural axis, जिसको visual axis कहते हैं, उसमें डाला जा रहा है, कंपेयर टू LASIK जहां पे लेजर जो है आंख के सेंटर में डाला जा रहा है, जिसको प्यूपिलरी axis कहते हैं। तो इसको समझने के लिए आप ये एनिमेशन देखिए। इस एनिमेशन में आप देख सकते हैं कि आंख के बीच में अगर मैंने एक सीधी सी लाइन खींच दी जो आंख के बिल्कुल सेंटर से पास करती है, उसको कहते हैं प्यूपिलरी axis. लेकिन रिसर्च ने हमें शो करा कि हम प्यूपिलरी axis से तो देखते नहीं है, हम लोग देखते हैं visual axis से, और प्यूपिलरी axis और visual axis में एक एंगल होता है। तो SILK जो है ये visual axis पे ट्रीटमेंट कर रहा है, LASIK जो है ये प्यूपिलरी axis में कर रहा है। इसलिए SILK में vision की quality और अच्छी आ जाती है और LASIK में हम लोग कहते हैं standard six by six vision आती है।
अब SILK का एक और बहुत बड़ा एडवांटेज है कि SILK में ड्राई आईज कम होती हैं। देखिए, जब भी हम काली पुतली पर लेजर करते हैं इस जगह पर, तो लेजर क्या करता है, काली पुतली में जो नर्व्स होती हैं उसको थोड़ा सा डैमेज कर देता है और आंखों में दो से तीन महीने सूखापन या ड्राइनेस बनती है। ये लेजर्स का एक साइड इफेक्ट है। लेकिन SILK में स्पेशल टेक्नोलॉजी आई जहां पे फ्लैपलेस ऑपरेशन है और ये जो आंख में लेंटिक्यूल बनाया जाता है एक स्पेशल तरीके से बनाया जाता है जो कॉर्निया में या काली पुतली में जो नर्व्स हैं उनको कम से कम डैमेज करता है। तो आप ये एनिमेशन भी देख सकते हैं कि SILK में अलग तरह से हम ऑपरेशन कर रहे हैं कि जो काली पुतली कॉर्निया की नर्व्स हैं वो कम से कम डैमेज होती है। तो इन दोनों कारणों की वजह से SILK में जो ड्राइनेस आती है या जो सूखापन आता है वो बहुत कम आता है कंपेयर्ड टू LASIK. तो LASIK में हम लोग कहते हैं कि यूजुअली तीन महीने की तो ड्राइनेस रहेगी ही रहेगी, कुछ लोगों को तीन से ज्यादा करीब छह या सात महीने तक भी आंखों में ड्राइनेस रह सकती है। बट SILK कंपैरेटिवली क्योंकि जेंटल है, आंख की पुतली पर डैमेज कम कर रहा है, इसलिए इसमें ड्राइनेस कम बनती है और पेशेंट का कंफर्ट ज्यादा रहता है। तो ये एक SILK का एक्स्ट्रा एडवांटेज है कि ड्राइनेस या सूखापन जो साइड इफेक्ट होता है लेजर का, वो LASIK के मुकाबले SILK में काफी कम बनता है और पेशेंट की recovery और कंफर्ट ज्यादा रहता है। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज जो SILK में है और LASIK में नहीं है वो है साइक्लोटॉर्शन कंपनसेशन। अब ये क्या चीज होती है? देखिए, जब एक इंसान बैठी हुई पोजीशन से लेट जाता है तो आंख जो है वो थोड़ी सी घूम जाती है, आंख का जो सिलेंडर एक्सिस है वो चेंज हो जाता है। तो SILK जो है ये आंखों का जो सिलेंडर एक्सिस चेंज होता है उसको कंपनसेट कर लेता है, it adjust for eye rotation, और सिलेंडर ट्रीटमेंट हमेशा उसी जगह पर होता है जहां पे होना है। जबकि LASIK में ये फैसिलिटी नहीं है। तो LASIK में कभी-कभार रिजल्ट्स जो हैं ऊपर नीचे हो जाते हैं, क्योंकि ये जो आंखों का घूमना कंपनसेशन है वो LASIK टेक्नोलॉजी में नहीं है कंपेयर टू SILK. एक और बहुत बड़ा एडवांटेज जो SILK का है वो है मेंटेनेंस या preservation of depth of focus. अब क्या होता है, देखिए आजकल की एक्टिव लाइफस्टाइल में एक इंसान को दूर के भी काम करने हैं, घूमना फिरना, गाड़ी चलाना, पिक्चर देखना, बीच का भी काम करना है, मोबाइल कंप्यूटर का काम, नजदीक का भी काम करना है, पढ़ने लिखने का काम, तो कंटिन्यूअसली हम जो हैं अपनी आंखों का फोकस चेंज करते रहते हैं, दूर से बीच, बीच से पास, पास से बीच। तो ये जो चेंज ऑफ फोकस है ये SILK में जो है लैग फ्री चेंज होता है। इसका मतलब क्या होता है कि जब एक इंसान दूर से पास देखता है तो इंस्टेंट क्लैरिटी रहती है, फट से फोकस चेंज हो जाता है आंख का। जबकि LASIK में हमें जो थोड़ा सा लैग मिलता है, तो LASIK में हम लोग ऐसे देखते हैं, मान लीजिए एक पेशेंट दूर से पास देख रहा हो तो हल्का सा एक मिली सेकेंड का लैग आता है और फिर फोकस जो है वो साफ या परफेक्ट होता है। तो ये जो इस प्रॉब्लम को हम लोग कहते हैं preservation of depth of focus. तो डेप्थ ऑफ फोकस SILK में बहुत अच्छा प्रिजर्व रहता है, लेकिन LASIK में थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाता है। तो हम SILK के मुकाबले LASIK का जो डेप्थ ऑफ फोकस है वो लेस ऑप्टिमल है। अच्छा, अगेन क्योंकि फ्लैप नहीं है तो जो एक्टिव लाइफस्टाइल जी रहे हैं, जो बहुत ज्यादा स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व हैं, किक बॉक्सिंग, बॉक्सिंग हो गया, एग्रेसिव लाइफस्टाइल है, एडवेंचर स्पोर्ट्स करते हैं, क्रिकेट फुटबॉल खेलते हैं, इन लोगों के लिए SILK हमारी हमेशा प्रेफरेंस रहती है क्योंकि SILK में फ्लैप नहीं है। और LASIK में क्योंकि फ्लैप बनता है तो बहुत ज्यादा एक्टिव जो स्पोर्ट में है उनको हम रिकमेंड नहीं करते, क्योंकि हमेशा ये खतरा रहता है कि आंख में जोर से चोट लग गई तो फ्लैप अपनी जगह से हिल जाएगा और नजर खराब हो जाएगी। नेक्स्ट जो पॉइंट है SILK में, ये थोड़ा सा टेक्नोलॉजी का बता रहा है कि बाय कन्वेक्स लेंटिक्यूल बना के चश्मा हटाया जाता है, जबकि LASIK जो ट्रेडिशनल है स्टार्टिंग से हम फ्लैप बना के कर रहे हैं वैसा करा जाता है। अब बिकॉज इतने सारे एडवांटेजेस हैं तो सर्जरी के बाद पेशेंट बहुत कंफर्टेबल रहता है, फास्ट नजर की recovery हो जाती है, ड्राइनेस का इश्यू कम है, डेप्थ ऑफ फोकस में प्रॉब्लम नहीं आती, नजर की क्वालिटी सुपरविजन आती है, सर्जरी भी बहुत ज्यादा सेफ है। तो पोस्ट ऑप कंफर्ट जो SILK में है उसमें पेशेंट्स बहुत कंफर्टेबल रहते हैं कंपेयर टू LASIK. तो LASIK में ज्यादा फॉलोअप्स भी चाहिए होते हैं, आपको चार पांच बार हॉस्पिटल आना पड़ता है दिखाने। SILK में हमें बस दो फॉलोअप्स चाहिए, एक बार ये अगले दिन चेक कर लेते हैं, फिर एक बार एक डेढ़ महीने में चेक कर लेते हैं, just to make sure everything is perfect. अच्छा, एक और बड़ा इशू जो LASIK में था वो SILK में ऑलमोस्ट खत्म हो गया है कि LASIK वाले patients को रात की नजर में बड़ी प्रॉब्लम आती थी। रात में patients को हेलोज एंड ग्लेयर्स, मतलब लाइट का चौंधा लगना, लाइट फैली फैली दिखना या लाइट के आसपास एक हल्का सा छल्ला दिखना, इस तरह की प्रॉब्लम्स हमें अक्सर LASIK प्रोसीजर में मिलती थी और हम पेशेंट को समझाते भी थे कि रात में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम्स बनेगा, लेकिन ये सब SILK में ऑलमोस्ट खत्म हो गया है। तो रात की विजन जो क्वालिटी SILK में आती है वो LASIK में अवेलेबल नहीं है। तो बेसिकली इतना सब चार्ट मेरा आपको समझाने का पर्पस ये था कि टाइम के साथ टेक्नोलॉजी बेटर हो रही है। ऐसा नहीं है कि पुरानी टेक्नोलॉजीज खराब थी, पुरानी गाड़ियां कोई खराब नहीं थी, लेकिन 10 साल 20 साल पुरानी गाड़ी और आज की गाड़ी में फर्क है।
Quality बढ़ गई है, सेफ्टी बढ़ गई है, कंफर्ट बढ़ गया है। सिमिलरली 10-12 साल 20 साल पुरानी टेक्नोलॉजी और आज की टेक्नोलॉजी में बहुत ज्यादा फर्क आ गया है। टाइम के साथ चीजें बहुत बेटर हो गई हैं और आज की डेट में हम पेशेंट का सिर्फ चश्मा नहीं हटाते, चश्मा हटाने के साथ-साथ क्वालिटी भी देते हैं और साथ-साथ पोस्ट ऑप कंफर्ट भी देते हैं कि पेशेंट कंफर्टेबली अपनी लाइफ पे वापस लग जाए। तो उम्मीद करता हूं इस वीडियो से और ज्यादा क्लैरिटी मिली होगी कि कैसे नए प्रोसीजर्स पुराने से डिफरेंट हो गए हैं। बाकी आपके मन में और कोई भी डाउट हो तो मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you very much for watching this video and I will be back soon.